मनोहरपुर से दौसा जाने वाले टोल नाके पर विधायक संजय शर्मा से बदतमीजी और आरएलपी विधायक नारायण बेनीवाल की गाड़ी चोरी होने के मामले में बीजेपी ने राज्य सरकार को निशाने पर लिया। बता दें कि राजधानी में बीजेपी मुख्यालय पर press conference के दौरान प्रदेश अध्यक्ष Satish Poonia और नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद Katariya ने राज्य सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि जब विधायक के साथ ही बदतमीजी हो और गाड़ी चोरी हो जाए तो आम आदमी के साथ क्या नहीं होता होगा।
राजस्थान का मैं प्रारंभ से कह रहा हूं कि कोई जिम्मेदार अपने आप को मानता ही नहीं, मतलब सारा काम पुलिस के भरोसे छोड़ दिया। सरकार में जो गृहमंत्री हैं उनको फुर्सत नहीं, जो स्टेट गृहमंत्री बनाया वो डेली मॉनिटरिंग करते नहीं, ये विभाग मॉनिटरिंग से चलता है। और इस कारण से एक के बाद जिस प्रकार की घटनाएं हो रही है उसने केवल हमारे मन में असंतोष और गुस्सा नहीं पैदा किया, संपूर्ण देश के लोग जो इसको पढ़ते हैं उनके मन में भी इस सरकार की कानून व्यवस्था पर भारी निराशा और एक तरह से उनके मन में दुख है कि इतना पुराना व्यक्ति, इतने सालों तक राजनीति में सक्रिय रहा व्यक्ति, जो राज्य की सबसे महत्वपूर्ण कड़ी होती है वो लॉ एंड ऑर्डर होती है, उसमें भी राजस्थान घटिया से घटिया सबूत दे रहा है, वो सबके लिए दुखद है। उसका कारण यह है कि ये तो अच्छा हुआ कि वो एमएलए का ले गया, किसी पुलिस अधिकारी के भी ले जाए तो कोई बहुत बड़ा आश्चर्य नहीं है।
में कुछ भी संभव है, बस दिक्कत यह है कि कहीं वो खुद नहीं चोरी हो जाए, इस बात की कांग्रेस को फिक्र करनी चाहिए। मसला तो कानून व्यवस्था से जुड़ा है। राजस्थान के बारे में इस तरीके की अराजकता कभी नहीं थी और कानून का जब व्यवस्था बिगड़ती है तो अपराधियों के हौसले बुलंद होते हैं। और ऐसा लगता है कि जिस तरीके से इस राजस्थान की शांति बनाए रखना ये गृह मंत्री की मुझे लगता है कि नैतिक जिम्मेवारी से वो भाग रहे हैं और उनकी प्राथमिकता नहीं है। तो स्वाभाविक है यहाँ बाहर के अराजक तत्व आएंगे, चोर भी आएंगे, डकैत भी आएंगे, माफिया भी आएंगे। किस तरीके से पूरे राजस्थान को आज अपराधों ने गिरफ्त में ले लिया, राजस्थान अब अपराधियों की शरणस्थली बन गया, राजधानी बन गया। मुझे लगता है कि कांग्रेस के आलाकमान को भी सोचना चाहिए कि राजस्थान को किसके रहमो करम।